बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल paper hacker में। मैं सूरज राज आज के इसमें देखने वाले हैं जो भी छात्र BA 2nd semester में है, मतलब कि फर्स्ट ईयर है और सेकंड सेमेस्टर में है। तो आज हम बात करेंगे Sociology के पेपर के बारे में कि हम 2022 का जो पेपर देने वाले हैं अभी हाल ही में, तो क्या पढ़ के जाएं जिससे हम 85% मतलब कि 2022 के टॉपर बन जाएं। तो आपको क्या करना है, सबसे फास्ट, सबसे कॉलेज में सबसे ऊपर रहना है ना, सबसे ऊपर लिस्ट में रहना है 2022 में, सबसे टॉप रहना है, कह सकते हैं टॉप पर बनना है। तो आपको अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और बेल आइकन को प्रेस कर देना है ताकि जो भी हम वीडियोस प्रोवाइड कराएं important Question सबसे पहले आपको मिलना चाहिए। यार हम आपके साथ हैं, विश्वास करिए, चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, करो यार। और यहाँ देखो, सबसे पहले यहाँ बात करने वाले हैं, देखो आ, बात करेंगे स्ट्रक्चर ऑर्गेनाइजेशन एंड चेंज, जो आपका पेपर का नाम हो जाएगा, ठीक है। इंडिया की सिक्योरिटी के बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पहला क्वेश्चन हम बात करने वाले हैं, आपके पास बुक, नोट्स, गेस पेपर जो भी है उस पर आप टिक लगा लीजिए, यदि नहीं है तो हमारे नोट्स को आप जरूर डाउनलोड कर लेना। नोट्स का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। एक हमारी वेबसाइट है paper hacker डॉट इन, उसको सब्सक्राइब कर लेना। और एक न्यूज चैनल है khiladi Bhaiya xyz, ये हमारा चैनल है, इस चैनल को भी सब्सक्राइब करो, प्यार दो थोड़ा सा यार, और हमें भी थोड़ा सा अपना दिल खोल के प्यार दो, कोई दिक्कत नहीं है, समझ रहे हैं। हम आपके साथ हैं, हमेशा कुछ ना कुछ एक न्यू वीडियोस के साथ में आते हैं ताकि आपको कोई दिक्कत ना आए, कोई आपको परेशानी ना आए। हर पोजीशन में हम आपके साथ हैं, मतलब कोई भी परेशानी है तो हम आपके साथ रहेंगे। आप बस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना और अपने दोस्तों को बता देना है, आपके भैया बहन जो भी हैं, high school, inter, BA, BSc, BCom, MMSc, MCom, LLB जो भी कर रहे हैं, बीएड या बीटीसी वगैरह जो भी कर रहे हैं, डीएलएड वगैरह, वो सब आपको, हम आपको नोट्स भी प्रोवाइड करा रहे हैं, paper hacker डॉट इन पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। अब यहाँ तुम एक बार देख लो ध्यान से क्या क्या पढ़ना है इसमें आपको Sociology के अंदर। पहला क्वेश्चन पर नोट करिए, पहला है गांव, विलेज क्या होता है, इसकी विशेषता बताओ। भैया विलेज है क्या, गांव है क्या, समझ रहे हैं, उसके विशेषता बताओ, गांव की विशेषता क्या है, गांव कितने प्रकार के होते हैं बता दो भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि भारतीय समाज में ग्रामीण और नगरीय के संपर्क बताना है, मतलब कि जो ग्रामीण है और नगरीय लोग होते हैं उनमें आपको संपर्क बताना है, ठीक है, क्या है, ठीक है, इन दोनों में क्या संपर्क है, ये आपको लिंकेज बताना है, इन दोनों में आपस में क्या लिंक है, मतलब ग्रामीण और नगर में क्या लिंक होता है, ठीक है। यहाँ एक कस्बा, जिसे हम टाउन कहते हैं, टाउन एरिया बोलते हैं ना, टाउन एरिया मतलब कस्बा क्या होता है, कस्बा है क्या, उसकी विशेषता बताओ। यहाँ बोला गया है, इसको देखिए, यहाँ कह रहा है नगर की परिभाषा, गांव की परिभाषा, नगर की, कस्बा की परिभाषा, ये पढ़ लेना, इसकी विशेषता, अवधारणा 100% यहाँ से एक क्वेश्चन बनेगा। फिर मत कहना कि सर ने मुझे बताया नहीं कि ये क्वेश्चन पेपर में छपेगा। और पहले पेपर से पहले मैं आपको 10 क्वेश्चन दूंगा जो आपके पेपर में आते होंगे, आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, समझ रहे हैं ना मेरी बात को।
और नोट्स को डाउनलोड कर लीजिए। यहाँ है कि राष्ट्रीय एकीकरण क्या होता है। राष्ट्रीय एकीकरण का मतलब होता है राष्ट्र के जितने भी लोग हैं उसका एकीकरण करना, राष्ट्रीय एकीकरण कहलाता है। यहाँ पे इसको पढ़ लेना एक बार समझ जाओगे। यहाँ की भारतीय, यह बोला गया भारतीय विधाशास्त्री जो परिच्छेद की मूलभूत या फिर मौलिक संरचनात्मक प्रक्रियात्मक, संरचनात्मक प्रक्रियात्मक, ठीक है, परि, परि, कह सकते हैं परिप्रेक्ष्य के बारे में वर्णन करना है, ठीक है, समझ रहे हैं ना मेरी बात। फंक्शनेशन कह सकते हैं, स्ट्रक्चरल फंक्शनेशन के बारे में आपको एक्सप्लेन करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है कि भारत में भाषाई विधि के बारे में बताइए। विविधता कि मतलब भाषीय, भाषाई विविधता का मतलब होता है भाषा में विविधता, भिन्नता कह सकते हैं, मतलब कि अलग अलग भिन्नताएं होती हैं। जैसे कोई भोजपुरी बोल रहा, कोई खड़े बोली बोल रहा, कोई मराठी बोल रहा, तो वो चीज बोला गया कि भारत में जो भाषा की अलग अलग विभिन्नता है उसके बारे में आपको बताना है। भाषा की उत्पत्ति कैसे हुई थी ये आपको बताना है, लैंग्वेज की उत्पत्ति कैसे हुई थी, इस क्वेश्चन को पढ़ लेना। यहाँ के धार्मिक विश्वास क्या होता है, और ये बोला गया है कि विश, क्या है, विश्वासों पर हिंदू जीवन में क्या महत्व है, ठीक है, विश्वासों पर हिंदू जीवन में क्या महत्व है। आप भगवान पर विश्वास करते हो भाई, कुछ होता है कहते हैं भगवान करेगा जो भी अच्छा करेगा, कहते हैं ना, कहते हैं, तो वो चीज है कि धार्मिक, धार्मिक विश्वास क्या होता है, किस तरीके से भगवान पर हम भरोसा करते हैं, तो ये धार्मिक विश्वास है। और वही बात करें विश्वासों का हिंदू जीवन पर क्या महत्व होता है, जब हम विश्वास करते हैं तो हिंदू का जीवन जो होता है वो विश्वास पर ही होता है, कह सकते हैं। तो यह बोला गया है कोई भी इंसान, हिंदू हो मुस्लिम हो, सबकी बात करने वाले हैं। यहाँ कह रहे हैं जाति की को परिभाषा दीजिए, जाति की परिभाषा, वर्ग, उसकी विशेषता के बारे में, जाति प्रथा क्या है, जाति प्रथा होती क्या है, जाति प्रथा के बारे में थोड़ा सा याद कर लेना है। भारतीय समाज, सामाजिक संरचना के बारे में, सोशल स्ट्रक्चरल लक्षण, और साथ ही साथ सामाजिक, यहाँ बोला गया है सामाजिक संरचना क्या होती है, भारतीय सामाजिक संरचना के बारे में। धार्मिक विविधता के बारे में बता रखा है कि भारत में धार्मिक विविधता का वर्णन करना है। विविधताओं का मतलब होता है जो धर्म के आधार पर भिन्नता की गई है, ठीक है, डाइवर्सिटी की गई है, उसके बारे में आपको याद कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है संस्कृत, ठीक हो, कल्चर जिसे बोलते हैं, कल्चर बोलते हैं संस्कृत को। संस्कृत पर्यावरण का निर्मित भाग है, विशेषता बताइए। संस्कृत है वो पर्यावरण का क्या है बेटा, एक निर्मित भाग है, इसकी विशेषता आपको बतानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय जनजातियों का वर्गीकरण कीजिए, उसकी विशेषता, उनकी समस्याओं के बारे में बताइए कि भारत में जो जनजातियां पाई जाती हैं उनका आपको क्लासिफिकेशन करना है, विशेषताएं मतलब कि प्रॉपर्टीज बतानी है, उनकी समस्याएं मतलब कि उनकी प्रॉब्लमों को यहाँ मेंशन करना है, ठीक है। उसके बाद में है संयुक्त परिवार, जिसे हम कहते हैं ज्वाइंट फैमिली, कार्य। संयुक्त का मतलब होता है आपस में सब लोग भाई भाई मिलके बहुत सारी फैमिली इकट्ठी हो जाती है, वो एक संयुक्त परिवार कहलाता है, मतलब सब लोग जुड़े हुए हैं। समझ रहे हैं ना मेरी बात को? वो चीज आपको यहाँ देखने को मिलती है, ठीक है। उसके बारे में संयुक्त परिवार क्या होता है वो आपको देख लेना। एक होता है हिंदू विवाह। हिंदू में जो विवाह होता है एक धार्मिक संस्कार है इस, और हिंदू कह सकते हैं विवाह पर, और साथ ही साथ हिंदू विवाह पर आपको निबंध याद कर लेना है। हिंदू विवाह का मतलब होता है हिंदू में विवाह कैसे होता है, समझ रहे हैं, उसके बारे में आपको याद होना चाहिए। वहीं आपको मुस्लिम विवाह के बारे में भी अवधारणा स्पष्ट करनी है। वहीं मुसलमान लोग जो होते हैं वो कैसे विवाह करते हैं वो भी आपको पता होना चाहिए। यहाँ कह रहा है धर्म या फिर रिलीजन क्या होता है, इसकी विशेषता, मतलब कि धर्म होता क्या है, जैसे कि हिंदू धर्म, मुस्लिम धर्म, इस धर्म, सखाई धर्म, वो चीजें। सामाजिक वर्ग इसे कहते हैं, उसकी विशेषताएं। और यहाँ कर नगरीय औद्योगिक वर्ग क्या होता है, ठीक है, जिसे अनवर कह सकते हैं इंडस्ट्रियल क्लास की अवधारणा के बारे में। यहाँ कह रहे हैं दलित लोगों के बारे में आप जानते हैं, दलित का क्या अभिप्राय है, दलित होते क्या है और उनकी समस्याएं, उनकी अवधारणा के बारे में देख लेना, दलित है क्या ये देखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, अन्य पिछड़ा वर्ग क्या होता है और उनके लक्षण, उनकी विशेषताओं के बारे में देखना है। भारतीय हिंदू समाज में महिलाओं की सामाजिक स्थिति के बारे में, सोशल जिसे कह सकते हैं कंडस्ट्री ऑफ वन वुमेन के बारे में आपको देख लेना है। मतलब कि जो भारत में हिंदू सामाजिक में जो महिलाएं होती हैं उनकी सामाजिक स्थिति क्या है, मतलब कि जो भारत में जो हिंदू परिवार के लोग हैं उनकी जो महिलाएं होती हैं वो किस पोजीशन पे है, किस स्थिति पे है, वो आपको एक्सप्लेन करना है। लास्ट में ये तीन चार क्वेश्चन और है, बाकी खत्म हो गया। भारत में जनसंख्या नीति के बारे में, जैसे या फिर जन कह सकते हैं जनकी विज्ञान क्या होता है, जनसंख्या नीति क्या है और जनसंख्यात्मक कारक, उनके सामाजिक परिवर्तन की महत्व देना है कि सामाजिक जनसंख्यात्मक कारक मतलब जनसंख्या का बढ़ने का कारण क्या है, ठीक है। यहां बोला गया है मल्थस का जन कह सकते हैं जनसंख्या सिद्धांत, जनसंख्या सिद्धांत के बारे में देख लेना, वो आपको कह सकते हैं माल्थस का देखना है। और राष्ट्रीय एकीकरण क्या होता है मैंने ये ऊपर दे चुका हूं, तो यहाँ पढ़ने की जरूरत नहीं है, समझ रहे हैं ना। उसके बाद में नीचे जाना है, बात खत्म, यही बात खत्म हो गई। या देखो नक्सलवाद मोस्ट इंपोर्टेंट है, नक्सलवाद क्या होता है इसके बारे में आपको बता देना है। यहाँ जाति एक बंद वर्ग है, आपको बता देना है, याद कर लेना है, इसको छोड़ दीजिएगा, कोई याद नहीं करना है। यहाँ कह रहा है क्षेत्रीयता क्या होती है, क्षेत्रता की अवधारणा के बारे में देख लेना, कहते हैं ना। और क्षेत्रवाद क्या होता है, क्षेत्रता का मतलब जब क्षत्रिय है, क्षत्रियवाद, क्षेत्रीयता, हम क्षत्रिय हैं कहते हैं ना, तो वो चीज आपको यहाँ देख लेना है। और बाकी हम क्षेत्रवाद इसे बोलते हैं, का अर्थ क्या होता है, कहते हैं हम क्षत्रिय हैं भाई, ये हैं वो हैं, तो वो चीज़ आपको देखना था। भाई ये क्वेश्चन थे आपको 2022 में आने वाले क्वेश्चन। तो आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। यार करो फटाक से अभी पहले चैनल को, जाओ।
दबाओ बटन को, दबाओ यार, अभी दबाओ, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। और बाकी अपने दोस्तों को सभी को बताओगे, अभी प्रॉमिस करो मुझसे, अभी सभी लोग वीडियो को शेयर करेंगे, फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर, इंस्टाग्राम पर, टेलीग्राम पर, जो भी है आपके पास चैनल है, ग्रुप है, सब में शेयर कर दो वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you, bye bye.